हेलो फ्रेंड, आज हम लोग class 4 EVS की बुक Looking Around से chapter 19 Abdul in the Garden start करने जा रहे हैं। चैनल FriendsPreparation पे अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। मेरा नाम है कृष्णा और मैं आपको पढ़ाने वाला हूं Abdul in the Garden chapter. इस चैप्टर के अंदर एक बच्चा है जिसका नाम है Abdul और वो अपने फादर की हेल्प करता है इस गार्डन में जाकर के। तो जैसा कि आप ये पिक्चर में देख पा रहे हैं, कुछ एक्टिविटी ये Abdul कर रहा है। ठीक है, चलिए स्टोरी को पढ़ते हैं, समझते हैं कि इस चैप्टर में आखिर स्टोरी में है क्या। It was a holiday. Abdul was helping his Abu in the garden. Abu was clearing the dry leaves and grass from the vegetable beds. इस स्टोरी के अंदर Abdul जो कि एक छोटा बच्चा है उसकी छुट्टियां चल रही है, तो वो अपने फादर की यानी अब्बू की हेल्प करता है। तो उसके फादर जो उनके घर में वेजिटेबल बेड्स हैं, यानी आप कह सकते हो कि सब्जियों की बाड़ी या फिर सब्जियों का छोटा सा एक नर्सरी है जहां पे वो उसके फादर काम कर रहे हैं, जो भी सूखे हुए पत्ते हैं और घास है उनको साफ करने का, उनको अलग करने का। तो Abdul भी अपने फादर की हेल्प करने के लिए पहुंच जाता है और हेल्प करना स्टार्ट करता है। तो Abdul started to pull out the grass from one of the beds. He found that it was not easy to pull out even the small grass. तो Abdul भी अपने फादर की हेल्प करने के लिए घास को खींचना स्टार्ट कर देता है, उसे अलग करना स्टार्ट कर देता है। लेकिन वो देखता है कि सब करने के बाद कि ये जो छोटे-छोटे घास है इनको भी खींच पाना आसान काम नहीं है। देखने में स्मॉल ग्रास है यानी छोटे घास है, बट स्टिल इनको खींच पाना डिफिकल्ट है, इजी नहीं है। His hands became red by the effort. और ये सब करने में उसके जो हाथ है बिल्कुल लाल हो जाते हैं, खींच खींच करके हाथ लाल हो जाते हैं। जैसा कि आप ये पिक्चर में देख रहे हो, यहाँ पे ये खींचने का काम Abdul कर रहा है और जब ये सब करता है तो उसके जो हाथ होते हैं ये सब रेड हो जाते हैं, लाल हो जाते हैं। जब आप ज्यादा एफर्ट लगाते हो किसी चीज में तो आपके भी हाथ कभी ना कभी लाल हुए होंगे। तो Abdul के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। In trying to pull out grass, Abdul knocked down a stick that was supporting the pea plant. अब ये सब करने में जब वो घास को निकाल रहा था तो इस बीच में क्या होता है, एक स्टिक, एक लकड़ी का एक टुकड़ा जो कि सपोर्ट लगा रखा था उसके फादर ने पी प्लांट को सपोर्ट करने के लिए, और वो उसे खींच लेता है। The delicate stem, stem of the pea plant broke. अब जो पी प्लांट है यानी मटर का जो एक पौधा है उसको सपोर्ट करने के लिए जो स्टिक लगाई गई थी, जब वो निकाल लेता है तो उसका जो तना होता है वो टूट जाता है, क्योंकि उसको सपोर्ट लगा रखा था और सपोर्ट जब हटा देता है, हटा दिया जाता है तो फिर वो क्या होता है, टूट जाता है। यानी कि Abdul अपने फादर की हेल्प करने गया था, लेकिन यहां तो थोड़ी सी गड़बड़ हो गई। Abdul अब्बू सेड, अब उसके जो फादर हैं वो कहते हैं, Abu said, Why are you pulling the grass? The root of the grass are strong, you will have to dig them out. अब उसके फादर कहते हैं कि तुम इसे खींचने की कोशिश क्यों कर रहे हो, जो घास है इसे खींचो मत, इसके जो रूट्स हैं वो काफी स्ट्रांग है यानी मजबूत हैं। अगर तुम्हें इसे निकालना है तो मिट्टी में से खोद कर निकालो। जैसे अब ये देखो, ये बच्चा क्या कर रहा था, यहाँ पे जो भी घास दिख रहा है उसे खींचने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उसके फादर कहते हैं ये मत करो क्योंकि इसके जो रूट्स हैं वो कैसे हैं, बिल्कुल स्ट्रांग है, यानी इनको खींच पाना आसान नहीं है। अगर घास को निकालना है तो नीचे को नीचे मिट्टी को थोड़ा सा गड्ढा करो और यहाँ से मिट्टी के साथ इसे निकालो, यानी रूट्स के साथ निकालो, थोड़ा आसान हो जाएगा। तो उसे फा-, उसके फादर उसे सजेस्ट करते हैं कि इस काम को कैसे किया जाता है। Abdul carefully dig out the plant. He then saw that the roots of the grass plant were longer, the much more spread out than the part of the plant above the ground. और जब वो ये सब काम करता है, यानी उस ग्रास के छोटा सा जो प्लांट होता है उसे वो निकालता है, तो जो उसके रूट्स होते हैं वो देखता है कि जो रूट्स हैं वो जमीन के नीचे ज्यादा स्प्रेड हो रखे हैं as compare to the above of the ground, यानी कि जमीन के ऊपर जितना छोटा सा ग्रास इसे दिखाई देता है, ठीक है, लेकिन उसके जो रूट्स होते हैं काफी बड़े होते हैं। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो कि Abdul के हाथ में ग्रास है, छोटा सा प्लांट है, और वो देखता है जो ऊपर वाला घास है ये जो दिख रहा है ये छोटा है, लेकिन जो उसके रूट्स हैं ये ज्यादा बड़ा है, ऐसा वो देखता है। आप लोगों ने कभी ना कभी घास वगैरह अगर उखाड़ा होगा तो आपने भी इसके रूट्स वगैरह जरूर देखे होंगे, जैसा कि इस Abdul के हाथ में आप देख रहे हो, ठीक है। अब इसके बाद है आपके लिए ये क्वेश्चन, ये है आपके लिए question number 1। The stick which was stuck in the ground fell very easily. It was difficult to pull out a grass, small grass, why? अब देखो वहां पे जो एक स्टिक लगी हुई थी जो सपोर्ट के लिए लगा रखे थे उसके फादर ने, उसको खींच पाना तो बहुत आसान है, ठीक है, बट जो ग्रास है जो बिल्कुल छोटा सा दिख रहा है ग्रास, उसको निकाल पाना बहुत डिफिकल्ट है। ऐसा क्यों है, इसके पीछे आपसे रीजन पूछा जा रहा है। तो उसके फादर ने ही बताया था उसे कि जो रूट्स होते हैं वो कैसे होते हैं, स्ट्रांग होते हैं, ठीक है, जो भी प्लांट्स होते हैं उनके रूट्स कैसे होते हैं, स्ट्रांग होते हैं, तो इस वजह से इनको खींच पाना आसान नहीं होता है। अब इस क्वेश्चन का हम आंसर भी हम लिख सकते हैं। तो पहले आप क्या करोगे, इस क्वेश्चन को नोट करोगे और नोट करने के बाद इसका आंसर आप लिख सकते हो, it is difficult to pull out small grass because the roots of the grass were firmly holding the grass with soil. यानी जो ग्रास है उसके जो रूट्स होते हैं वो क्या करते हैं, जब जमीन में गड़े हुए होते हैं तो वो बहुत मजबूती से ग्रास क्या करता है, मिट्टी को जकड़े रहते हैं, और इस वजह से इनको खींच पाना हमारे लिए क्या होता है, डिफिकल्ट होता है। जैसा Abdul ये ट्राई कर रहा था लेकिन वो कर नहीं पा रहा था, तो उसके फादर ने सजेस्ट किया था कि आप मिट्टी के साथ निकालो, कि ये ऐसे निकालोगे तो दिक्कत होगी, खींचना नहीं है बल्कि उसे डिग करना है, यानी कि खोदना है, खोद के निकालोगे तो क्या होगा, रूट्स के साथ निकाल पाओगे, ठीक है। तो ये काम कैसे किया जाता है उसके फादर ने उसे बताया था। तो आप इस फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मूव करते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। तो सेकंड क्वेश्चन ये है आपके लिए, do all plants have roots? क्या जितने भी प्लांट्स होते हैं जो भी आपने देखे हैं उन सब में क्या रूट्स होते हैं, क्या उनके अंदर जड़ होता है या नहीं होता है, ये आपको आंसर करना है। तो सिंपली इसका आंसर आप यस लिख सकते हैं कि आपने जितने भी प्लांट्स देखे होंगे सबके अंदर आपने जरूर देखा होगा इसके रूट्स। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके घर में जो वेजिटेबल आते हैं उसके अंदर भी आपने रूट्स जरूर देखे होंगे। जैसे इस पिक्चर में आप देख सकते हो डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेबल है और सबके रूट्स आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं, है ना। तो आप इसका आंसर लिख सकते हो कि ऑल प्लांट्स हैव रूट्स, कि जितने भी प्लांट्स होते हैं सबके रूट्स होते हैं, बिना रूट के तो कोई भी प्लांट ग्रो कर ही नहीं सकता। यानी कि आप ये कह सकते हो जितने भी प्लांट्स हैं, जितने भी ट्री हैं, वो सबके सब रूट कंटेन करते हैं, उनके पास रूट्स होता है। अगर रूट होगा तभी जो वो ग्रो कर पाएंगे, है ना। तो आप आंसर में यस लिख सकते हैं इस तरीके से। अच्छा, इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। अब इसे पढ़ते हैं। Look at some plants and tree around you, imagine how deep and spread out the root roots of these are. अब देखो आपके घर के आसपास जो भी प्लांट्स हैं, स्कूल में या घर के आसपास या फिर ट्री है, इनको आपको ध्यान से देखना है। जो भी आपके सराउंडिंग में, आपके घर में हो सकता है, आपकी गली में हो सकता है, नियर बाय पार्क में होगा, स्कूल में होगा, जहां पे भी आपने देखा है उनको ध्यान से देखना है और आपको इमेजिन करके बताना है कि इनके जो रूट्स होते हैं, ठीक है, यानी इनके जो जड़ है वो अंदर डीप में कितने स्प्रेड हो रखा है, कितना बड़ा है, उसकी लेंथ कितनी होगी, ये आपको इमेजिन करके गेस करके इसका आंसर लिखना है। तो जैसे देखो अब ये प्लांट देखो, जितनी प्लांट की हाइट है उससे भी कहीं ज्यादा यहाँ पे आपको रूट्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये कह सकते हो कि जितने भी प्लांट्स होते हैं या फिर ट्री है, जो भी उनकी हाइट होती है उतनी हाइट के तो रूट्स होते ही होते हैं, कभी-कभी तो उनसे भी ज्यादा बड़े उनके रूट्स होते हैं। तो आप क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर कुछ इस तरीके से लिख सकते हो, the roots of the plants are 2 inch to 10 inch deep, क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं वो छोटे होते हैं तो उनके रूट्स भी छोटे होंगे, मतलब अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हो 2 इंच से लेकर के 10 इंच के अराउंड होते ही हैं। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो कि आपको मैं एक प्लांट दिखाई दे दिखा रहा हूं आपको, और इस प्लांट में जितनी इसकी हाइट है लगभग उतना ही इसके रूट्स फैले हुए हैं, लेकिन नीचे देखो ये और ग्रो कर रहे हैं और बड़े होते चले जा रहे हैं, है ना। तो आप ये कह सकते हो कि अराउंड 2 इंच से लेकर के 10 इंच तक इनकी हाइट या इसकी लेंथ आप कह सकते हो इसके रूट्स की। अगर हम ट्री की बात करें, ठीक है, अभी तक तो हमने प्लांट्स के बारे में बोला, लेकिन अब ट्री के बारे में लिखें तो हम लिख सकते हैं while the roots of the a tree are 5 feet to 50 फीट इन द अर्थ, यानी जो भी प्लांट आपने देखे हैं उनके तो छोटे होते हैं, लेकिन जो ट्री देखे हैं अप्रोक्सीमेटली 5 फीट के तो होते ही हैं, ठीक है। तो 5 फीट के ट्री तो आपने देखे ही होंगे, लेकिन बहुत सारे ट्री तो बहुत बड़े भी होते हैं, 50 फीट 100 फीट तक भी होते हैं। तो उनके रूट्स भी बहुत नीचे ये फैले हुए होते हैं, जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हो। तो आप लिख सकते हो प्लांट के बारे में कि, कि ये 2 से 10 इंचेस तक होते हैं, लेकिन अगर हम ट्री की बात करें तो ये 5 फीट से लेकर के 50 फीट तक जमीन के अंदर फैले होते हैं, स्प्रेड हुए होते हैं। तो आप इसका आंसर इस तरीके से लिख सकते हो। और हाँ, इस क्वेश्चन में ड्राइंग करने के लिए बोला तो नहीं गया है, लेकिन इस तरह से अगर आप डायग्राम ड्रॉ करके अच्छे से डिस्प्ले करोगे तो आपको एग्जाम में भी अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। आप एक प्लांट ड्रॉ कर दो और उसके रूट्स ड्रॉ कर दो, इसी तरह से एक ट्री ड्रॉ कर दो और ट्री के रूट्स आप शो कर सकते हो। और ये जितने भी स्प्रेड हो रखे हैं कि अप्रोक्सीमेटली मान लेते हैं 50 फीट हो रखे हैं, तो आप यहाँ पे मेंशन भी कर सकते हो 50 फीट। और जैसे यहाँ देख रहे हो कि अराउंड 2 से लेके 10 इंचेस तक, तो यहाँ पे 10 इंचेस में लिख लेता हूं कि 10 इंचेस ये, ये स्प्रेड हो रखे हैं रूट, तो ये भी आप मेंशन कर सकते हो अपने आंसर के अंदर, ठीक है। तो इससे आपके आंसर की क्वालिटी और ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। चलो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये question number 4। After 3 days Abdul saw that one broken part of the pea plants had dried. जो इसने उखाड़ा था ना, एक स्टिक, स्टिक जो लगी थी जिसे Abdul ने उखाड़ दिया था, तो उसका जो प्ला-, प्लांट का जो वो पार्ट है, ठीक है, वो कुछ दिनों के बाद, 3 दिनों के बाद देखता है वो ड्राई हो गया है, ठीक है, ऐसा वो देखता है। तो अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि guess which part would have dry up and why. देखो इस क्वेश्चन में आपको सबसे पहले ये बताना है कि जो भी उसने खींचा था, ठीक है, जो पी प्लांट को जो खींचा था बच्चे ने और वो टूट करके गिर गया था, तो उसके बारे में बताना है, गेस करना है कि उस प्लांट का कौन सा पार्ट ऐसा है जो कि ड्राई हो गया होगा, यानी सूख गया होगा। और उसके बाद रीजन भी बताना है आपको कि उसके पीछे रीजन क्या है। इसलिए यहाँ पे एक वर्ड लिख दिया गया आपके लिए कि वाई, वाई मीन्स क्या है, यहाँ पे आपको रीजन भी मेंशन करना है ऐसा क्यों है। तो जैसा कि आपने स्टार्टिंग में इसके बारे में पढ़ा भी था, तो आप इसका आंसर कुछ इस तरीके से आप लिख सकते हो। The leaves of broken part of the pea plants would have dried up, कि जो प्लांट्स के जो लीव्स होते हैं वो सबसे जल्दी ड्राई हो जाते हैं। तो जो ब्रोकन पार्ट है, अगर मैं बात करूं पूरे जो ब्रोकन पार्ट के अंदर जो लीव्स हैं वो सूख गए होंगे, यानी ड्राई हो गए होंगे, ठीक है। तो आपने पार्ट्स के बारे में बता दिया कि कौन सा पार्ट ऐसा है जो सूख गया होगा। अब उसके पीछे रीजन भी बताना था हमें आंसर में, तो हम आंसर लिख सकते हैं इस रीजन के, के बारे में कि it is because of the broken part of the plant Did not get water and minerals, minerals from the soil, क्योंकि जब वो जमीन से जुड़े हुए थे, यानी जब वो टूटे हुए नहीं थे, तो मिट्टी के अंदर से, सॉइल के अंदर से वो पानी ले लेते थे जितनी उनको जरूरत होती थी। इसके अलावा जो मिनरल्स चाहिए होते हैं उन्हें, ठीक है, वो भी आप सॉइल से वो ले लेते थे। लेकिन जब वो टूट गए हैं, यानी Abdul की वजह से वो जो टूट गए हैं, अब ना तो उन्हें वाटर मिल पा रहा है और ना उन्हें मिनरल मिल पा रहा है, इस वजह से क्या हो रहा है, वो सूख गए हैं। तो इस पार्ट में हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 तक ही करते हैं। इसके बाद जो 6 क्वेश्चन होगा उसे हम करेंगे नेक्स्ट पार्ट के अंदर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 6 ऑनवर्ड हम सेकंड पार्ट में करेंगे बच्चों। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, अच्छी लगी, बुरी लगी या जैसी भी लगी आप कमेंट करके जरूर बताना, अपने वीडियो के बारे में अपने फीडबैक जरूर देना। वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में से शेयर करना और हाँ, चैनल FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। कोई डाउट है या फिर कुछ पूछना चाहते हो या नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना चाहते हो, ये आप मुझे इंस्टाग्राम पे बता सकते हो। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहां आप मुझे मैसेज करके सजेस्ट कर सकते हो कि नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पर देखना चाहते हो। क्लास, सब्जेक्ट, टॉपिक जरूर मेंशन करना, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye.